अगर दोस्तों आप भी मॉनसून का इंतजार कर रहे हैं, गर्मी से परेशान हो गए हैं, तो आपके लिए अच्छी खबर है। दरअसल दोस्तों इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट ने कहा है कि मॉनसून जल्द ही देश में एंट्री करने वाला है। दरअसल दोस्तों भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक मॉनसून अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर पहुंच चुका है। इकतीस मई तक यह केरल पहुंच जाएगा। पिछले साल भी मॉनसून ने अंडमान निकोबार द्वीप समूह में उन्नीस मई को ही दस्तक दे दी थी, लेकिन केरल में नौ दिन देरी से यानी कि आठ जून को पहुंचा था। वहीं दोस्तों इस साल मॉनसून सामान्य तारीख से पहले ही केरल में दस्तक दे सकता है। वैसे केरल में मॉनसून आने की सामान्य तारीख एक जून है। घोषित तारीख में चार दिन कम या ज्यादा होने की गुंजाइश रखी जाती है। वैसे दोस्तों मॉनसून 28 मई से 3 जून के बीच कभी भी आ सकता है। इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के अनुसार मॉनसून के मध्य प्रदेश में 16 से 21 जून और राजस्थान में 25 से 6 जुलाई तक पहुंचने के आसार हैं। वहीं UP में 18 से 25 जून और बिहार झारखंड में 18 जून तक मॉनसून आ जाएगा। इसके अलावा दोस्तों कुछ अन्य राज्यों की बात करें तो पश्चिम बंगाल में 7 से 13 जून, छत्तीसगढ़ में 13 से 17 जून, गुजरात में 19 से 30 जून, मध्य प्रदेश में 16 से 21 जून, महाराष्ट्र में 9 से 16 जून, उत्तर प्रदेश में 18 से 25 जून, उत्तराखंड में 20 से 28 जून, हिमाचल प्रदेश में 22 जून तक मॉनसून पहुंचने की संभावना है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट के आंकड़ों के मुताबिक बीते डेढ़ सौ साल में मॉनसून के केरल पहुंचने की तारीखें काफी अलग अलग रही है। 1918 में मॉनसून सबसे पहले 11 मई को केरल पहुंच गया था, जबकि उन्नीस सौ बहत्तर में सबसे देरी से यानी कि 18 जून को केरल पहुंचा था। बीते चार साल की बात करें तो 2020 में मॉनसून 1 जून को, 2021 में 3 जून, 2022 में 29 मई और 2023 में 8 जून को केरल में पहुंचा था। वैसे दोस्तों इस बार ला नीना के प्रभाव से अच्छी बारिश का अनुमान लगाया जा रहा है। दरअसल दोस्तों क्लाइमेट यानी कि जलवायु के दो पैटर्न होते हैं, अल नीनो और ला नीनो। पिछले साल अल नीनो सक्रिय था, जबकि इस बार अल नीनो परिस्थितियां इसी हफ्ते खत्म हुई और संभावना बन रही है कि 3 से 5 हफ्ते में ला नीना परिस्थितियां पैदा हो जाएंगी। पिछले साल अल नीनो के समय सामान्य से कम यानी कि चौरानवे प्रतिशत बारिश हुई थी। 2020 से 2022 के दौरान ला नीना ट्रिपल डीप के दौरान 109 प्रतिशत, निन्यानवे प्रतिशत और 106 प्रतिशत बारिश हुई थी। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, अल नीनो इसमें समुद्र का तापमान 3 से 4 डिग्री बढ़ जाता है। इसका प्रभाव 10 साल में दो बार होता है। इसके प्रभाव से ज्यादा बारिश वाले क्षेत्र में कम बारिश और कम बारिश वाले क्षेत्र में ज्यादा बारिश होती है, जबकि ला नीना इसका उल्टा है। इसमें समुद्र का पानी तेजी से ठंडा होता है। इसका दुनिया भर के मौसम पर असर पड़ता है। आसमान में बादल छाते हैं और अच्छी बारिश होती है। वैसे दोस्तों पिछले महीने इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट ने बताया था कि देश में इस साल सामान्य से बेहतर मॉनसून रहेगा। मौसम विज्ञान विभाग ने 104 से 110 फीसदी के बीच बारिश को सामान्य से बेहतर बताया है। यह फसलों के लिए अच्छा संकेत है। खरीफ की फसलें सामान्य मानसूनी बारिश पर निर्भर करती है। वहीं दोस्तों बात करें आज के मौसम की, तो दोस्तों आज पंजाब हरियाणा समेत चार राज्यों में हीट वेव का रेड अलर्ट है।
देश के कई राज्य इस वक्त तेज गर्मी की चपेट में हैं। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में आज ही हीट वेव का रेड अलर्ट जारी किया है। उत्तर प्रदेश और बिहार में आज हीट वेव का ऑरेंज अलर्ट है। इसके अलावा दोस्तों उत्तराखंड, गुजरात, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और झारखंड में भी आज लू चलने की संभावना है। IMD के मुताबिक इन राज्यों में पांच दिनों तक तेज गर्मी पड़ेगी। वहीं दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान में हीट वेव का असर तेईस मई तक रहेगा। वैसे दोस्तों कमेंट करके बताइए आप कौन से राज्य में निवास करते हैं ताकि आपके राज्य की खबरें भी आप तक प्रमुखता से पहुंचाई जा सके। धन्यवाद।